Welcome to my YouTube channel world literature. आज का जो टॉपिक है हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है मौलाना rumi की second poem A stone I died. अब इस पोएम में वो कहते क्या है, इनके मेजर थीम्स क्या हैं, इसका Analysis करते हैं और उसका मीनिंग को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। जैसे कि मौलाना rumi की जो सारी की सारी राइटिंग्स हैं उसमें love ऑफ गॉड है और, और उसमें sufism की बात है और हमें एक होप का मैसेज मिलता है उनकी poetry के अंदर और वो ह्यूमन बीइंग्स को एक मैसेज देते हैं love ऑफ गॉड का कि किस तरह से इंसान मुश्किलात की मंजिल को तय कर करके कर करके जो है वो अल्लाह ताला का इश्क हासिल कर लेता है और वो stone से कैसे गोल्ड बन जाता है। तो आज की पोएम में वो क्या कहते हैं हम डिस्कस करते हैं। जैसे कि अगर हम इस पोएम को रीड करें तो सिंपल मीनिंग हमें बहुत अच्छे से समझ आ जाता है। A stone died and rose again a plant. कि इस पोएम में वो जो एक सिंपल जो मीनिंग है पोएम पढ़ के वो हम जो लेने की पहले कोशिश करते हैं कि a plant died and rose an animal, I died an animal and was born a man, why should fear what have lost by death. तो वो इसके अंदर सबसे पहले क्या कहते हैं, अगर हम इसका डीपर मीनिंग में, इसके डीपर मीनिंग में जाएं तो वो कहते हैं कि a stone died and rose again a plant. कि अगर हम मौलाना rumi की जर्नी ऑफ love देखें टुवार्ड्स गॉड, अल्लाह ताला की तरफ देखें कि उनकी जर्नी कैसी थी, जो किस तरह से उन्होंने खुद को, खुद की ट्रांसफॉर्मेशन की, कैसे वो stone थे और कैसे फिर वो फेयरलेस बन गए। तो A stone died कि मैं पहले जो था वो एक stone था, एक फीलिंगलेस इंसान था, एक गुनहगार इंसान था, मौलाना rumi कहते हैं पहली लाइन के अंदर, and rose again a plant. तो मेरी उसके बाद ट्रांसफॉर्मेशन हुई, जब मैंने इश्क इलाही के रास्ते पर कदम रखा तो मैं एक stone था, पत्थर था सबसे पहले, जिसकी कोई फीलिंग्स नहीं होती, जो कहीं भी रास्ते पे पड़ा होता है then जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है और वो ख़त्म हो जाता है और उसकी डेथ हो जाती है। फिर क्या हुआ कि मैं फिर से उठा, किस सूरत में, एक पौधे की सूरत में। पौधे के ज़रा उसकी ट्रांसफॉर्मेशन हुई, एक अच्छी हालत में वो आया, उसने कुछ सीखा। यहाँ पे मेटाफोरिकल बात हो रही है ना, इंसान की किस तरह से वो अपनी स्टेजेस तय करता है, एक गुनहगार इंसान से एक अच्छा इंसान बनने में, अपने नफ्स को मारने में वो कितनी मनाजिल तय करता है। सेकंड लाइन में क्या कहते हैं मौलाना rumi, अ प्लांट died, कि कहते हैं कि पहले मैं पत्थर बना, फिर मैं, मेरी ट्रांसफॉर्मेशन हुई, मैं प्लांट बना, और प्लांट्स भी, प्लांट की भी फिर डेथ हो जाती है। इनके प्लांट की जब मैं शक्ल में आता हूँ, मेरी थोड़ी थोड़ी ट्रांसफॉर्मेशन होती है, तो मेरे अंदर अभी भी खामियां मौजूद हैं, तो उस हालत में भी मेरी डेथ हो जाती है। एंड रोज़ एन एनिमल, तो मैं फिर पौधे से ज़रा बेहतर जानदार चीज़ में आ जाता हूँ, वो है एनिमल। तो जब वो जानवर बनते हैं मीन कि वो जब वो एनिमल की शक्ल में होते हैं तब भी उनमें अभी बहुत ज़्यादा कमियां हैं, अभी भी और ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत है, अभी भी सोना बनने में अभी बहुत टाइम है। तो and was born a man, तो उसके बाद एनिमल की जब एक कंडीशन होती है उस कंडीशन की भी डेथ हो गई है और उसके बाद जो है वो इंसान की शक्ल में दोबारा से पैदा होते हैं। अब जब वो इंसान की शक्ल में पैदा हो गए हैं तो लास्ट में वो क्या कहते हैं, वाई शुड फियर, कि मुझे क्यों डरना चाहिए, what have lost by death, कि मैंने डेथ से मैंने कुछ गवाया तो है नहीं, यानी कि जब जब मेरी डेथ हुई है, stone से डेथ हुई तो मैं प्लांट बन गया, प्लांट से मेरी डेथ हुई तो मैं एनिमल बन गया, एनिमल से मेरी डेथ हुई तो मैं मैन बन गया। मीन्स के इश्क इलाही के सफ़र में मैंने जो अपनी मनाजिल तय की उसमें मुझे वो इश्क इलाही का जो मकाम हासिल होना था, मुझे जो इश्क इलाही चाहिए था, अल्लाह ताला की जो मोहब्बत मुझे चाहिए थी वो मुझे मिल गई, तो मुझे अब डरना क्यों चाहिए मौत से। मतलब कि मौत का सफ़र तो मेरा बहुत अच्छा गुजरा है कि मौत से मुझे बार बार कुछ ना कुछ मिला है, इनके डेथ जो है वो मुझे कुछ ना कुछ दे रही है, डेथ मुझे अल्लाह ताला के करीब कर रही है। तो मौलाना rumi कहते हैं कि मुझे अब डेथ से क्यों डरना चाहिए, डेथ तो मुझे अल्लाह ताला के करीब लेकर गई है, अल्लाह ताला की मोहब्बत मुझे हासिल हुई है। तो इस पूरी पोइम के अंदर जो मौलाना rumi है वो हमें मैसेज देते हुए नज़र आते हैं। वो किस चीज़ का मैसेज हमें देते हैं कि जब इंसान इश्क इलाही के रास्ते पर कदम रखता है तो उसे बहुत सारी जो मुश्किलात हैं उनका सामना करना पड़ता है। जैसे एक ईंट होती है, पहले वो मिट्टी की बनी होती है, जब फिर उसको गरम पकते हुए जो वो भट्टी होती है उसके अंदर डाला जाता है और वो उसके अंदर वो इतना पकती है कि वो सुर्ख होकर मजबूत बनकर बाहर निकलती है। तो मतलब कि इतना उसको ईंट को सफ़र करना पड़ता है। तो इसी तरह जब इंसान इश्क इलाही के रास्ते पर चलता है तो उसे अपने नफ्स को मारना पड़ता है, उसे अपनी जो बहुत सारी इलीगल एक्टिविटीज़ हैं उनको छोड़ना पड़ता है और जो हलाल चीज़ें हैं अल्लाह ताला ने दी उन पर साबित कदम रहना पड़ता है। तो मौलाना rumi हमें इसमें फ़ेथ का मैसेज दे रहे हैं, हमें इसमें लाइफ का मैसेज दे रहे हैं, डेथ का थीम भी है इसमें, love का थीम है इसमें और रिवाइवल का थीम है इसमें कि किस तरह ह्यूमन जो है वो अपनी बदतर हालत से जो है वो अपनी रियल एक जो इंसान को अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा दिया है उस तक पहुंच सकता है। तो rumi जो हैं वो अपनी poetry के अंदर sufism, love of God, patience, transformation, revival of life, तो इन सब की जो थीम्स हैं वो मेजर थीम्स हैं इनके वर्क्स में। तो इस पोएम में भी वो हमें एक होप का मैसेज देते हुए डेथ भी, डेथ को इन अ पॉजिटिव वे उन्होंने बताया कि डेथ जो है वो इन लोग डेथ को नेगेटिव वे में लेते हैं, मगर डेथ यहाँ पॉजिटिव वे में दिखाई गई कि किस तरह जो डेथ है वो उनके लिए कितनी पॉजिटिव साबित हुई कि उनकी जो वो अल्लाह ताला के कुर्ब उनको हासिल हुआ, वो अल्लाह ताला के और करीब हो गए। I hope को आपकी इस पोएम की समझ आ गई होगी। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Thanks for watching my video.